हेलो दोस्तों, आज मानव का रक्त परिसंचरण तंत्र टॉपिक का अध्ययन करते हैं हम, blood circulatory system of human, ठीक है। तो जो ब्लड circulatory system होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है ओपन circulatory system और एक होता है क्लोज circulatory system, यानी खुला परिसंचरण तंत्र और बंद परिसंचरण तंत्र होता है। जो खुला परिसंचरण तंत्र होता है इसमें क्या होता है, ये बंद, ये खुली, इसमें नलिकाएं नहीं होती, ये होता है कोशिका तथा ऊतकों के मध्य प्रवाहित होता है, इस बंद नलिकाओं में नहीं बहता, इसमें ब्लड होता है। और इसमें जो बंद परिसंचरण तंत्र होता है इसमें बंद नलिकाओं में रक्त फ्लो होता है। इसके एग्जाम्पल हैं जैसे कि कुछ मोलस्का है और कुछ कीट होते हैं। और बंद परिसंचरण तंत्र के एग्जाम्पल हैं जैसे खरगोश है और मनुष्य है। हमारी बॉडी के अंदर भी बंद नलिकाओं में क्या होता है, ब्लड फ्लो होता है। अब हम पढ़ते हैं रक्त के बारे में। रक्त कितने, किस किस चीज़ से मिलके बना होता है। तो रक्त होता है ब्लड, एक तरल संयोजी ऊतक होता है। क्या है? एक तरल संयोजी ऊतक होता है। ये एक तरल होता है, श्याम तरल है। ये रक्त होता है दो प्रकार, दो भाग से मिलकर बना होता है। एक होती है प्लाज्मा, दूसरी होती है रुधिर कणिकाएँ। तो प्लाज्मा पचपन परसेंट होती है और रुधिर कणिकाएँ होती हैं कितने, पैंतालीस परसेंट। मानव के अंदर पाँच लीटर रुधिर पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब हम प्लाज्मा के बारे में अध्ययन करते हैं कि प्लाज्मा है एक रुधिर का जो तरल भाग होता है वो होती है प्लाज्मा। ठीक है दोस्तों, और ये हल्के पीले रंग की क्षारीय तरल पदार्थ होता है। ये कैसी होती है, पीले रंग की, और क्षारीय तरल पदार्थ होता है प्लाज्मा। रुधिर आयतन का पचपन परसेंट भाग होता है। ये कितने परसेंट, पचपन परसेंट। और पैंतालीस परसेंट क्या होती है, रुधिर कणिकाएँ। ये रुधिर कणिकाएँ कितनी होती हैं, पैंतालीस परसेंट। और इसमें नब्बे, जो प्लाज्मा होता है उसमें क्या होता है कि नब्बे परसेंट क्या पाया जाता है, जल पाया जाता है। और दस परसेंट क्या पाए जाते हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। और कार्बनिक पदार्थ में क्या होता है, सात से आठ परसेंट प्रोटीन पाई जाती हैं। और अकार्बनिक लवण में क्या होता है कि जीरो, अकार्बनिक लवण होते हैं जीरो पॉइंट नौ परसेंट। ठीक है दोस्तों, तो अकार्बनिक लवण में क्या होता है, सोडियम आयन, वैसे तो कई आयन पाए जाते हैं इनमें, लेकिन सब में सोडियम आयन प्रमुख होता है, ये आपको याद रखना है। तो प्लाज्मा, जैसे अभी हमने प्लाज्मा पढ़ लिया कि तरल, रुधिर का तरल भाग होता है वो क्या होता है, प्लाज्मा होता है। और ये क्षारीय तरल पदार्थ होता है। और इसका रुधिर का कितने परसेंट भाग होता है, पचपन परसेंट, नब्बे परसेंट जल पाया जाता है, दस परसेंट कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। और इसमें जो प्रोटीन पाई जाती है सात से आठ परसेंट प्रोटीन होती है कार्बनिक पदार्थ के रूप में, और अकार्बनिक पदार्थ के रूप में सोडियम आयन प्रमुख होता है। जो रुधिर कणिकाएँ होती हैं वो दो प्रकार की, तीन प्रकार की होती हैं। अब आप पढ़ेंगे, प्लाज्मा पढ़ लिया, अब पढ़ेंगे हम रुधिर कणिकाएँ। तो जो रुधिर कणिकाएँ होती हैं दोस्तों, ब्लड कार्पल्स होते हैं, ये तीन प्रकार की होती हैं। एक होती है लाल रुधिर कणिकाएँ, और दूसरी होती है श्वेत रुधिर कणिकाएँ, और तीसरी होती है रुधिर पट्टिकाणु। Red blood corpuscles, erythrocyte, white blood corpuscles, ल्यूकोसाइट बोला जाता है इन्हें, और ब्लड प्लेटलेट्स होती हैं, ठीक है दोस्तों। तो रुधिर कणिकाएँ होती हैं, प्लाज्मा में कैसी पाई जाती हैं, तैरती हुई पाई जाती हैं। रुधिर कणिकाएँ का जो आयतन कितना होता है, पैंतालीस परसेंट होता है। रुधिर कणिकाओं की प्रतिशत, जो रुधिर कणिकाओं की मात्रा होती है वो उसे उसे क्या बोलते हैं, प्रतिशत मात्रा होती है, उसे हीमेटोक्रिट कहा जाता है। तो रुधिर कणिकाएँ बता दी मैंने दोस्तों कि तीन प्रकार की होती हैं। अब हम इन एक एक से इनके बारे में अध्ययन करेंगे। तो मैंने बताया था दोस्तों कि जो ये प्लाज्मा में जो प्रोटीन पाई जाती है वो सात से आठ परसेंट पाई जाती है। तो उनके बारे में कौन कौन सी प्रोटीन पाई जाती है इनके बारे में पढ़ेंगे। अभी हम एक टेबल दे रखी है उसके बारे में, ठीक है दोस्तों। तो ये दोस्तों के नब्बे परसेंट तो इसमें क्या हो जाता है, प्लाज्मा में जल पाया जाता था। ये क्या करता है कि रुधिर को जो प्रेशर होता है, आयतन होता है, उसका नियमन करता है और ये परिवहन ट्रांसपोर्टेशन का भी कार्य करता है, परिवहन का भी, ठीक है दोस्तों। और जो इस कार्बनिक पदार्थ होते हैं, कार्बनिक पदार्थ के रूप में इसमें स, आ, कई प्रकार की प्रोटीन पाई जाती हैं, जैसे कि एल्बुमिन होती है, है चार पॉइंट पाँच परसेंट पाई जाती है। इस इस रेशियो को इतना ज़्यादा ध्यान ध्यान नहीं देना है। इसका एक तो प्रोटीन का नाम याद रखना है कि कौन सी कौन सी प्रोटीन पाई जाती है दोस्तों, और दूसरा याद रखना है कि हमें ये प्रोटीन कौन कौन सा कार्य करती है। तो जैसे एल्बुमिन प्रोटीन होती है, ये परासरण दाब उत्पन्न करती है, यानी ऑस्मेटिक प्रेशर होता है ना, ये दाब उत्पन्न करती है रुधिर में। और दूसरी होती है ग्लोबुलिन प्रोटीन होती है, globulin protein alpha beta gamma होती है, ये होती है अल्फा बीटा जो ग्लोबुलिन प्रोटीन होती है ये तो परिवहन का कार्य करती है ब्लड में। जो गामा प्रोटीन होती है ये होती है एंटीबॉडीज़ का, एंटीबॉडी अभी हम दो आगे पढ़ेंगे कि एंटीबॉडी क्या होती हैं। दो प्रकार की प्रोटीन होती हैं, एक होती है एंटीजन, एक होती है एंटीबॉडी। तो अभी पढ़ेंगे तो जो एल्बुमिन जो गामा होती है एंटीबॉडीज़ का निर्माण करती है। तीस, तीसरी प्रोटीन होती है फाइब्रोजन प्रोटीन, फाइब्रिनोजन। तो ये क्या करती है दोस्तों कि ये रुधिर स्कंदन यानी ब्लड कोटिंग का कार्य, रुधिर का जो थक्का होता है ना, रुधिर जैसे चोट लग जाती है तो कुछ थोड़े समय के बाद हम देखते हैं कि रुधिर बहना बंद हो जाता है, तो उसे रक्त रक्त का थक्का कहते हैं। तो ये फाइब्रोजन प्रोटीन होती है और प्रोथ्रोम्बिन जो प्रोटीन होती है, ये दोनों प्रोटीन रुधिर के थक्के के लिए क्या होती हैं, जिम्मेदार होती हैं। अब तीसरा होता है, ये होता है जैसे ग्लूकोज इसमें भी पाया जाता है, कार्बनिक पदार्थ के रूप में प्लाज्मा में ग्लूकोज पाया जाता है, एमिनो अम्ल पाया जाता है, बसी अम्ल, glycerol, hormone, enzyme, urea, uric अम्ल पाए जाते हैं। ये क्या करते हैं, पोषक पदार्थ हैं, यानी ये सब पोषक पदार्थ हैं। और यूरिया होता है अपशिष्ट पदार्थ के रूप में होता है, हार्मोन, एंजाइम नियामक पदार्थ हैं, जैव उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। और अकार्बनिक पदार्थ के रूप में ये सारे लवण पाए जाते हैं, लेकिन सोडियम इनमें से आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है, ठीक है दोस्तों। अब पढ़ते हैं हम, अब पढ़ते हैं हम क्या, अब आरबीसी के बारे में पढ़ते हैं। जैसे रेड इसे बोलते हैं इंग्लिश में रेड ब्लड कार्पल्स यानी एरिथ्रोसाइट। ठीक है दोस्तों, तो ये रुधिर की प्रमुख कणिकाएँ होती हैं। मानव के रुधिर कणिका में निन्यानवे परसेंट क्या होती है, आरबीसी पाई जाती है। आरबीसी के क्या होती है, केंद्रक रहित होती है। ये क्वेश्चन कई एग्जामों में आया हुआ है कि आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है या नहीं पाया जाता। तो आरबीसी में क्या होता है कि केंद्रक रहित होती है, इसके अंदर केंद्रक नहीं पाया जाता। जो आरबीसी का जो आकार होता है ये वृत्ताकार भी पाई जाती है और डिस्क के रूप में भी होती है और वाइकॉन पे भी होती है। इसमें माइटोकॉन्ड्रिया का भी अभाव होता है और इसका जो व्यास होता है वो सात से आठ माइक्रोमीटर होता है और इसकी जो मोटाई होती है वो दो माइक्रोमीटर की होती है। और जो वयस्क पुरुष होते हैं और उनके रक्त में आरबीसी की संख्या होती है बावन लाख प्रति घन मीटर। जो महिलाएँ होती हैं उनमें होती है सैंतालीस लाख प्रति घन मीटर। ठीक है दोस्तों, और इसके अंदर जो आरबीसी होती है उसके अंदर एक प्रोटीन पाई जाती है हीमोग्लोबिन, लाल रंग की प्रोटीन होती है। हीमोग्लोबिन एक संयुग्मी प्रोटीन है, मतलब ये अकेले रूप में नहीं पाई जाती, ये आयरन आयरन होता है उसके साथ जुड़ी होती है, श्वसन रंजक का कार्य करती है। प्रत्येक अब हीमोग्लोबिन की संरचना के बारे में पढ़ेंगे। देखो दोस्तों कि इसमें हीमोग्लोबिन की जो संरचना होती है इसके प्रत्येक अणु में चार फेरस आयन हीम समूह अथवा चार पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं होती हैं। कि जो हीमोग्लोबिन होता है उसमें क्या होती हैं, कितनी होती हैं, चार पॉलीपेप्टाइड, और ये किसके साथ जुड़ता है, हीम समूह यानी आयरन समूह के साथ जुड़ता है। हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन के साथ जुड़कर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, जिसके कारण हमारे जो हृदय का रंग होता है वो लाल होता है। इसी के कारण हीमो हीमोग्लोबिन होता है, अकेले हीमोग्लोबिन का रंग तो कैसा होता है, बैंगनी रंग का, लेकिन जब ये ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाता है तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है और इसका रंग कैसा हो जाता है, लाल। और इसमें कार्बोनिक एनहाइड्राइड भी मात्रा में पाए जाते हैं, कुछ मात्रा में, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन दोस्तों हीमोग्लोबिन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई एग्जामों में आया हुआ है। मानव में हीमोग्लोबिन की जो मात्रा होती है वो कितने पाई जाती है, पंद्रह ग्राम प्रति डेसी लीटर। हीमोग्लोबिन के कारण ही रुधिर का कैसा रंग होता है, लाल। और आरबीसी का निर्माण कहाँ पे होता है दोस्तों, ये होता है अस्थि मज्जा में। ठीक है दोस्तों, और इनका जीवन कितना होता है, 120 दिन। 120 दिन के बाद आरबीसी होती है वो प्लीहा होती है और एक होता है यकृत, वहाँ पे जाके टूट जाती है। ठीक है, तो उसमें जैसे आरबीसी में हीमोग्लोबिन भी होता है, तो हीमोग्लोबिन कैसे टूटता है, तो हीमोग्लोबिन का जो प्रोटीन भाग होता है वो अमीनो अम्लों में टूटता है और हीम और जो हीम समूह है ना उसके लौह तत्व को यकृत में स्टोरेज कर लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो शेष भाग और शेष भाग को शेष भाग बिलिरुबिन व बिलिवर्डिन नाम के पित्त वर्णकों में परिवर्तित कर परिवर्तित कर उत्सर्जित किया जाता है, ये हीमोग्लोबिन का। ठीक है, जैसे आपने दोस्तों मतलब देखा होगा कि पीलिया हो जाता है तो हमारे जो मूत्र का रंग होता है कैसा हो जाता है, पीला हो जाता है। तो बिलिरुबिन व बिलिवर्डिन नाम के दो पित्त वर्णक होते हैं, इनकी मात्रा जब बढ़ जाती है ना हमारे ब्लड के अंदर तो मूत्र का रंग इन दोनों वर्णकों के कारण कैसा हो जाता है, पीला, इसी के कारण। ठीक है दोस्तों, आगे का ये टॉपिक है, जैसे आर आरबीसी तो हमने पढ़ ली, अब पढ़ेंगे अब डब्ल्यूबीसी यानी वाइट ब्लड कार्पल्स, यानी इसे ल्यूकोसाइट भी बोलते हैं। आगे की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, थैंक यू.
ओके।